वैसे तो मैं ये वीडियो नहीं बनाना चाहता था क्योंकि मुझे नहीं लग रहा था कि मुझे भी कुछ इस तरह का प्रॉब्लम देखने को मिलेगा मेरे redmi note 8 के डिवाइस में। जी हाँ, जो मेरा डिवाइस है ये अभी bootloop में जा चुका है। जब भी मैं इसे स्टार्ट कर रहा हूँ तो ये ऑटोमेटिकली रीस्टार्ट हो जा रहा है। और वो कौन सा बग है जो आपको भी आगे जाके देखने को मिल सकता है। अगर आपने miui 12 का जो लेटेस्ट वाला अपडेट है miui 12.0.1.0 का स्टेबल अपडेट है, उसे अगर आपने अपडेट किया है तो आपको हो सकता है कि आपको जो ये बग है ये आपके डिवाइस में भी देखने को मिल सकता है। और इसमें देख लीजिए, अभी मैंने फ्लाइट मोड एक्टिवेट कर दिया क्योंकि मैं नहीं चाहता कि कोई भी अभी कनेक्शन मेरे डिवाइस में वर्क करे। सबसे पहले देखिए जो मेरा डिवाइस है इसे हम अनलॉक कर लेते हैं जो हमारा पासवर्ड है उससे। अब ध्यान रखिएगा कि जो मेरा मेन बग है वो क्या आ रहा है। यहाँ पे एक चीज़ नोटिस कीजिएगा। अब देखिए यहाँ पे जो हमारा डिवाइस है ये bootloop में चला गया, यानी कि फिर से रिस्टार्ट होगा। वो भी कैसे रिस्टार्ट होगा वो भी मैं आपको बता देता हूँ। अभी जो है अगर मैं लॉक बटन को प्रेस करता हूँ यानी कि पावर बटन को, ये थोड़ा सा फ्लैश हो रहा है जो आपको कैमरा में नहीं दिख रहा है। तो इन केस अगर मैं इसे होल्ड करके रखता हूँ तो देखिएगा कि हमारा डिवाइस जो है थोड़ा थोड़ा करके स्टार्ट होगा। देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं miui का जो लोगो है वो किस तरह से आ रहा है, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा। देखिए धीरे धीरे लोड हो रहा है, तो इस तरह का प्रॉब्लम वगैरह आ रहा है। और इसका जो सॉल्यूशन है वो भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन सॉल्यूशन से पहले ये भी चीज़ सोच लीजिए, आपका जितना इंपॉर्टेंट डेटा है वो तो आपका लॉस होगा। ऐसे तो मैं आपको कैसे बैकअप लेना उसका भी फॉर्मूला है मेरे पास, वो भी मैं आपको बताऊंगा। पहले आप जान लीजिए कि ऐसा अगर बग है तो एक नॉर्मल यूज़र के साथ क्या होता होगा जो काफ़ी टाइम से अपने डिवाइस को एक, एक तरफ से यूज़ करते हुए आ रहा है, जिसका पूरा का पूरा डेटा फ़ोने में है, उसके पास ना ही कोई लैपटॉप है, ना ही कोई पीसी है या कोई सेकेंडरी फ़ोन है जिससे वो बैकअप बना के दूसरे डिवाइस में रख सके। तो उनके साथ क्या होता है, क्योंकि एक टाइम के लिए मेरे को बहुत ज़्यादा गुस्सा आया कि भाई जो मेरा एक वीडियो है redmi 8 के ऊपर, जिससे भी मैं अब वीडियो बना रहा हूँ, उसका भी वीडियो आपको कल मिल जाएगा यानी कि ट्वेंटी फर्स्ट को। उस वीडियो में मैंने काफ़ी मेहनत किया, एडिट वगैरह किया और ऐसा चीज़ है अपडेट से रिलेटेड जो मैं दोबारा नहीं कर सकता था क्योंकि वो मेरा पर्सनल फ़ोन नहीं था। तो जब मैं रियलाइज़ किया कि भाई जो मेरा डेटा है वो तो मिलेगा ही नहीं और वो जो मैंने मेहनत किया वीडियो के ऊपर वो भी हम पब्लिश ही नहीं कर पाएंगे, तो इस केस में मेरे को काफ़ी ज़्यादा गुस्सा लगा कि फिर मैंने सोचा कि भाई और भी कितने बंदा होगा जो पर्सनल डेटा वगैरह रखता होगा और उनके भी डिवाइस में अगर इस तरह का प्रॉब्लम आए तो भाई वो लोग को कितना सारा प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा होगा। देखिए जैसे कि मैंने कहा कि भाई बग वगैरह आपको देखने को मिलेगा। FIND MY DEVICE unexpectedly जो लिखा रहा है यही मेन बग है, यानी कि अगर आपके डिवाइस में miui 12 का अपडेट कर लेने के बाद अगर आपको Xiaomi के तरफ से जो सिस्टम ऐप अपडेटर अपडेट आता है उसमें मान लीजिए आपको MI अकाउंट से रिलेटेड या सिस्टम सिक्योरिटी से रिलेटेड कोई भी स्टॉक एप्लीकेशन का अपडेट आए तो उसे अपडेट नहीं कीजिए। मेरे तरफ से मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ कि उसे अपडेट नहीं कीजिए। सिक्योरिटी एप्लीकेशन हो गया, FIND MY DEVICE हो गया और एम आई अकाउंट की तरफ से मेन जो बग है वो आपको FIND MY DEVICE से रिलेटेड है बग है और ये बग अभी आपको नेक्स्ट अपडेट में फिक्स होते हुए देखने को मिलेगा। यहाँ पे देखिए हमारा डिवाइस जो bootloop में जा चुका है और किस तरह से ये ऑन हो रहा है। बार बार मैं इसे प्रेस करूँ तभी जाके शो हो रहा, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो इसे ही कहते हैं bootloop. तो इसे आप कैसे बैकअप बना सकते हैं? तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपका जो डिवाइस है उसमें आपका बूट लोडर जो होता है उसे अनलॉक रहना ज़रूरी है, अदरवाइज़ आप बैकअप बना ही नहीं पाएंगे, आप जितना भी कोशिश कीजिए। हाँ, आपका डिवाइस अगर रूट है तो अलग बात है, लेकिन अगर जब तक आपका डिवाइस में बूट लोडर अनलॉक नहीं रहेगा तो आप बैकअप नहीं बना सकते। मैं फिर से बता रहा हूँ कि अगर Xiaomi की तरफ से कोई स्टॉक एप्लीकेशन का अपडेट आए, जैसे कि एम आई अकाउंट हो गया, FIND MY DEVICE हो गया और भी कोई सिक्योरिटी रीजन से अपडेट आए तो उसे अपडेट नहीं कीजिए, वरना आपको कुछ इस तरह का दिक्कत आएगा और आपको अपना जो डिवाइस है उसे रीसेट करना पड़ेगा, तभी जाके यह सही होगा। अदरवाइज आपको सर्विस सेंटर वगैरह भी जाना पड़ सकता है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं find my device close unexpectedly. और रीसेट मारने के बाद भी आपको जैसे कि Xiaomi का अकाउंट अगर लॉगिन करते हैं तो उस केस में आपको जो FIND MY DEVICE है टर्न ऑफ करके रखना होगा, नहीं तो आपको इस तरह का बग देखने को मिलेगा, जैसे कि हमने आपको दिखाया हमारे डिवाइस में किस तरह सा प्रॉब्लम हो रहा है। सिंपली आपका जो डिवाइस है इसको पावर ऑफ कर देना, जैसे कि मैं आपको अभी दिखा रहा हूँ। पावर ऑफ करने के बाद इसको आपको हार्ड रीसेट मारना है। और यहाँ पे देखिए आपको हार्ड रीसेट के लिए सबसे पहले देखिए आपको वॉल्यूम प्लस बटन और पावर बटन को कुछ इस तरह से प्रेस करना है। पहले आपको वॉल्यूम प्लस बटन, उसके बाद पावर बटन। जैसे आपका रेडमी का लोगो या डिवाइस का लोगो है तो आपको इस तरह से पावर बटन को रिलीज करना है। अब देखिए जो मेरा स्टॉक रिकवरी वो आ चुका है। अब आपको यहाँ पे वाइप जो डेटा है यहाँ पे आपको आना है। वाइप डेटा के बाद यहाँ पे वाइप ऑल डेटा पे लाना है। ध्यान रहे इस केस में आपका जो भी डेटा वो डिलीट होगा उसके साथ साथ अगर आपने Xiaomi का अकाउंट लॉगिन करके रखा है या गूगल अकाउंट लॉगिन करके रखा है तो उसमें आपका एफ आर पी लॉक का दिक्कत होगा, यानी कि आप जो Xiaomi का अकाउंट लॉगिन करके रखे हैं उस अकाउंट का आपको पासवर्ड वगैरह याद रखना होगा, तभी जाके आप एफ आर पी लॉक को बाईपास कर सकते हैं, अदरवाइज आप बाईपास नहीं कर पाएंगे। तो वाइप ऑल डेटा कर देते हैं यहाँ पे कंफर्म। इसके बाद आपको बैक टू मेनू करना है, रिबूट सिस्टम, जैसे कि यहाँ पे मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ। तो जैसे कि मैं बोल रहा था कि अगर आपके डिवाइस में एम आई अकाउंट या गूगल अकाउंट लॉगिन है तो आपको पासवर्ड वगैरह देना पड़ेगा, तभी जाकर आपका डिवाइस वो अनलॉक होगा, जिसे हम एफ आर पी लॉक कहते हैं। तो उसके, उस केस में अगर आपको पासवर्ड वगैरह याद है तो आप यहाँ पे एक्टिवेट दिस डिवाइस को क्लिक करके एक्टिवेट कर सकते हैं। और अगर आपको पासवर्ड वगैरह याद नहीं है तो आप यूट्यूब में और भी ट्यूटोरियल देख सकते हैं कैसे आप बाईपास कर सकते हैं। तो इस केस में आपका डेटा कनेक्शन भी ऑन वगैरह रहेगा तभी ये वर्क करेगा, अदरवाइज ये वर्क नहीं करेगा। तो यहाँ पे देखिए जो मेरा पासवर्ड है उसे हम टाइप कर देते हैं। पासवर्ड टाइप कर देने के बाद सिंपली आपको एक्टिवेट पे क्लिक कर देना है, वेरीफाई होगा। वेरीफाई होने के बाद यहाँ पे आपका जो सेटअप पेज आएगा, फर्स्ट सेटअप पेज, सेटअप वगैरह कर लेना है। और ध्यान रखना है कि अगर आपका डिवाइस में Xiaomi की तरफ से FIND MY DEVICE का कोई ऑप्शन अलाउ मांग रहा है तो उसे आपको अलाउ नहीं करना है, वरना फिर से आपका डिवाइस जो वो bootloop में चला जाएगा, फिर से आपको रीसेट वगैरह करना पड़ेगा। तो जैसे कि मैं बोल रहा था कि अगर Xiaomi की तरफ से कोई भी परमिशन वगैरह मांगे तो आपको उसे अलाउ नहीं देना है। तो कैसे आपको नहीं क-, कैसे आपको एक्सेस वगैरह को अलाउ नहीं देना। तो यहाँ पे देखिए, जैसे यहाँ पे लिखाया हुआ, लिखा हुआ है Xiaomi Cloud needs permission। यहाँ पे सबसे पहले आपको गॉट इट कीजिए। यहाँ पे जो भी चीज़ें यहाँ पे मांग रहा है डिने कर दीजिए। जैसे कि मैंने यहाँ पे आपको बताया कुछ इस तरह से आपको डिने वगैरह करते रहना है। अब यहाँ पे देखिए जो भी परमिशन वगैरह है, यहाँ पे भी आप स्वाइप डाउन करेंगे तो इन सब चीज़ों का परमिशन वगैरह वो मांगेगा। अभी आप फिलहाल के लिए नहीं दीजिए। और यहाँ पे सिंक जो लिखा है इसे भी, इसे भी आप डिसेबल कर दीजिए। अब देखिए जो भी चीज़ें यहाँ पे होगा वो स्किप हो जाएगा कुछ इस तरह सा। तो मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ फिर से कि आपका डिवाइस को कुछ इस तरह से सेटअप करना, अदरवाइज फिर से आपका डिवाइस bootloop में जा सकता है। जितना भी स्टॉक एप्लीकेशन का भी अपडेट आ रहा है अभी कुछ दिन के लिए उसे अपडेट नहीं कीजिए, वरना आपको दिक्कत वगैरह आ सकता है। सिर्फ और सिर्फ अभी मैं redmi Note 8 के लिए बता रहा हूँ, दूसरा कोई डिवाइस के लिए नहीं बता रहा हूँ। इस तरह से आपको स्किप वगैरह करके आपका डिवाइस को सेटअप कर लेना है और आपका डिवाइस फिर से पहले के जैसे नॉर्मल चलेगा। बस ये था आज के इस वीडियो में कि अगर आपका डिवाइस bootloop में चला जाए तो आपको कैसे फिक्स करना है। आगे और भी इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बगल में नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑल को सेलेक्ट कर दीजिए। साथ में जो हमारा टेलीग्राम ग्रुप का चैनल है उसे भी ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि हम वहाँ पे इस तरह के अपडेट पहले प्रोवाइड कर देते हैं। Thank you.